आज का हमारा टॉपिक है escape velocity, जिसको हम वी ई से डिनोट करेंगे। और इस escape velocity का एक्सप्रेशन या फॉर्मूला हम एनर्जी कंजर्वेशन के मेथड से निकालेंगे। एक मेथड इंटीग्रेशन का होता है जो बुक्स में आपको मिलेगा, लेकिन कई बच्चों को वो बड़ा डिफ़िकल्ट लगता है, इसीलिए एनर्जी कंजर्वेशन यूज़ करके हम escape velocity का मैथमेटिकल एक्सप्रेशन डिराइव करेंगे। सबसे पहले हम ये देखते हैं कि escape velocity होती क्या है। देखिए, अर्थ के सरफेस पर अगर आप खड़े हैं और आपके हाथ में कोई ऑब्जेक्ट है, तो अगर आप उस ऑब्जेक्ट को ऊपर की तरफ कुछ velocity देंगे तो वो ऑब्जेक्ट थोड़ी सी ऊंचाई तक जाएगा और फिर वापस अर्थ के सरफेस की तरफ आ जाएगा, क्योंकि अर्थ उसको क्या करती है, अपनी तरफ वापस खींचती है। अगली बार आप उसको थोड़ी सी velocity ज़्यादा दे दें और आप ये देखेंगे कि वो ऑब्जेक्ट थोड़ा सा और ज़्यादा ऊंचाई पर जाएगा, लेकिन अल्टीमेटली आएगा वो नीचे ही। तो आप सपोज करें कि आपने अर्थ के सरफेस पर खड़े खड़े उस ऑब्जेक्ट को इतनी तेज़ velocity दे दी कि वो ऑब्जेक्ट ऊंचा उड़ता उड़ता अर्थ के ग्रेविटेशनल फील्ड से बाहर निकल गया और कभी भी वो अर्थ के सरफेस पर अब वापस नहीं आ सकता, ऐसा आप इमेजिन कीजिए। तो वो velocity जो आपने उस ऑब्जेक्ट को दी है अर्थ के सरफेस से, जिसको लेकर के वो इतना ऊंचा उड़ गया कि कभी भी अर्थ के सरफेस पर वापस नहीं आएगा, यानी कि वो अर्थ की ग्रेविटेशनल फील्ड से कहाँ निकल गया, बाहर निकल गया। तो उस velocity को हम बोलते हैं escape velocity. तो आप यहाँ डेफिनेशन में देख सकते हैं, the minimum velocity which should be given to some object from the surface of earth so that it could escape from the gravitational pull of earth is called escape velocity. And if some object is thrown with escape velocity, it will never return to the surface of the earth back. अब यहाँ पर जो ये आपको मिनिमम शब्द नज़र आ रहा है, ये हमने क्यों यूज़ किया? देखिए, हमें ऑब्जेक्ट को कम से कम velocity ही देनी है ताकि वो अर्थ के ग्रेविटेशनल फील्ड से बाहर निकल सके, क्योंकि अगर आप उसको थोड़ी सी ज़्यादा velocity देंगे तो क्या होगा, जाएगा तो वो अर्थ के ग्रेविटेशनल फील्ड से बाहर ही, लेकिन हम ये चाहते हैं कि हम सिर्फ उसको इतनी velocity दें कि वो अर्थ के ग्रेविटेशनल सरफेस से, अर्थ के ग्रेविटेशनल पुल से बाहर चला जाए। उसके बाद वो कहीं ट्रेवल करे या ना करे, हमें उससे कोई मतलब नहीं होगा। देखिए, आप यहाँ इस डायग्राम पर ध्यान दें, ये जो गोला आपको नज़र आ रहा है इसको आप मानिए अर्थ, और ये कैपिटल आर उसकी रेडियस है, और जो ये पॉइंट ए आपको नज़र आ रहा है ये है अर्थ का सरफेस पॉइंट, जहाँ पर खड़े होकर के आप उस ऑब्जेक्ट को फेंकेंगे। ये जो आपको डॉटेड लाइन नज़र आ रही है, मान लीजिए यहाँ तक अर्थ का जो ग्रेविटेशनल पुल है, ग्रेविटेशनल फील्ड है, वो काम करती है, और अगर कोई ऑब्जेक्ट मान लीजिए इस डॉटेड लाइन को एक बार क्रॉस कर गया तो आप ये मान लीजिए कि वो अर्थ के ग्रेविटेशनल फील्ड से बाहर निकल गया। यानी कि आप ये देख पा रहे होंगे कि यहाँ जो पॉइंट बी है, अगर किसी तरह ऑब्जेक्ट यहाँ पहुँच जाएगा तो वापस अर्थ उसको अपनी तरफ खींच नहीं पाएगी। तो आप ये मान के चल सकते हैं कि ये डॉटेड लाइन ही हमारे लिए काम करेगी एक बाउंड्री का। इस बाउंड्री से अर्थ की तरफ तो ग्रेविटेशनल पुल लगेगा, लेकिन इस डॉटेड लाइन से ऊपर अगर एक बार कोई चीज़ निकल जाएगी, इस डॉटेड लाइन को कोई चीज़ अगर एक बार पार कर जाएगी, तो वो अर्थ के ग्रेविटेशनल पुल से बाहर निकल जाएगी and earth will not be able to pull that object back. अब देखिए, अगर आपने पॉइंट ए से किसी ऑब्जेक्ट को कुछ velocity दी और वो ऑब्जेक्ट सपोज कीजिए बी पर पहुँच गया, तो वो velocity कहलाएगी escape velocity. और अगर आप उसको थोड़ी सी ज़्यादा velocity देते तो क्या होता, वो थोड़ा सा पॉइंट बी से और ऊपर चली जाती, और ज़्यादा velocity देते तो थोड़ा सा और ऊपर चली जाती। मतलब वो बी से आगे कितना ट्रेवल करेगी ये तो इस चीज़ पे डिपेंड करेगा कि आपने उसको इनिशियल velocity पॉइंट ए से कितनी दी है। लेकिन देखिए, मैंने जैसे आपको पहले भी बताया कि हमें इस चीज़ से कोई मतलब नहीं है कि अर्थ के ग्रेविटेशनल पुल से एस्केप होने के बाद वो कहाँ जाती है या कहाँ नहीं जाती है। हमारा काम सिर्फ इतना है कि हम उसको इतनी velocity ज़रूर दे दें कि वो पॉइंट बी तक पहुँच जाए। इसीलिए यहाँ पर मैंने बात की थी मिनिमम velocity की, कि आप कम से कम velocity दें उस ऑब्जेक्ट को और वो ऑब्जेक्ट अर्थ के ग्रेविटेशनल फील्ड को पार कर जाए। That velocity, that minimum velocity is called escape velocity. अब देखिए, जो पॉइंट ए है वहाँ पर हमारे ऑब्जेक्ट के पास दो तरह की एनर्जी है, काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी। काइनेटिक एनर्जी क्यों है उसके पास? जब आप उसको पॉइंट ए से ऊपर की तरफ फेंकेंगे तो नेचुरली कुछ ना कुछ तो velocity आप उसको देंगे, और मान लीजिए आपने उसको वो velocity दी है वी ई, वी और सबस्क्रिप्ट में उसके ई, तो क्योंकि उसको आपने वी ई velocity दी है तो उसकी काइनेटिक एनर्जी कितनी हो जाएगी, half M V E square. ये तो हो गई उसकी काइनेटिक एनर्जी। और अगर वो पॉइंट ए पर है तो उसके पास पोटेंशियल एनर्जी होगी माइनस के G into capital M into small M divide by capital R. अब ये फॉर्मूला कहाँ से आया? देखिए, हमने पिछले वीडियो लेक्चर में ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी का एक एक्सप्रेशन निकाला था जो था माइनस के capital G into capital M into small M divide by small R. आप पीछे के वीडियोस में जाकर के देख भी सकते हैं। वहाँ पर मैंने आपको बताया था कि जो ये नीचे स्मॉल are आता था वो स्मॉल are अर्थ के सेंटर से बॉडी कहाँ लाई करती है वहाँ तक का डिस्टेंस था। और क्योंकि अब की बार पॉइंट ए पर लाई करने वाली बॉडी एग्जैक्टली अर्थ के सरफेस पे लाई करती है, तो आप ये देखिए अर्थ के सेंटर से उसका डिस्टेंस कितना हो गया, कैपिटल आर हो गया कि नहीं हो गया। तो आप यहाँ ऐसा कह सकते हैं कि स्मॉल are जो कि बॉडी के डिस्टेंस को डिनोट करता था, इस केस में किसके बराबर होगा, वो कैपिटल आर के बराबर होगा। इसीलिए यहाँ पर पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला क्या आ गया, माइनस के capital G into capital M into small M divide by capital R. तो ऑब्जेक्ट ए पर जब है तो उसके पास इतनी पोटेंशियल एनर्जी है, और क्योंकि आपने उसको कुछ velocity दी है और वो velocity हमने वी ई मान ली है, ठीक है, तो वो उसकी काइनेटिक एनर्जी कितनी हो गई, हाफ एम वी ई का स्क्वायर। तो दोनों को हमने जोड़ दिया, that will be the total energy of the object at point A. ये बात ठीक है। अब देखिए, हमने ये मान ही लिया है कि हमने उस ऑब्जेक्ट को इतनी velocity दी है कि जस्ट वो ए से कहाँ पहुंचेगा, बी तक पहुंचेगा। तो देखिए जब वो बी पर पहुंचेगा तो उसकी काइनेटिक एनर्जी कितनी होगी, उसकी काइनेटिक एनर्जी होगी जीरो। क्यों होगी? क्योंकि आपने उसको सिर्फ इतनी velocity दी है कि वो उड़ता उड़ता कहाँ पहुँच सके, सिर्फ बी पर ही पहुँच सके। उसके बाद उसकी velocity क्या हो जाएगी, ज़ीरो हो जाएगी। क्यों? क्योंकि जब भी कोई ऑब्जेक्ट अर्थ के सरफेस से ऊपर की तरफ चलता है तो आप जानते हैं उसकी velocity क्या होती रहती है, कम होती रहती है। और पॉइंट बी पर पहुँचते पहुँचते मान लीजिए उसकी velocity एग्जैक्टली कितनी हो चुकी है, ज़ीरो, क्योंकि आपने सिर्फ उसको इतनी ही काम चलाने के लिए velocity दी थी कि वो सिर्फ पॉइंट बी पर ही पहुँच सके। तो after reaching point B, because the velocity of the object has become zero, so kinetic energy of the object at point B will also be zero. अब बात करते हैं पोटेंशियल एनर्जी उसके पास पॉइंट बी पर कितनी होगी। आप ये देखिए, पॉइंट बी पर जब बॉडी पहुँच चुकी है तो वो अर्थ के सेंटर से बहुत ज्यादा दूर है, इनफाइनाइट डिस्टेंस पर है। तो जब आप यहाँ कैपिटल आर की जगह इन्फिनिटी रखेंगे तो डिनोमिनेटर में इन्फिनिटी होने की वजह से ये टर्म इतनी छोटी हो जाएगी कि ऑलमोस्ट आप इसको ज़ीरो रख सकते हैं। इसीलिए पॉइंट बी पर पोटेंशियल एनर्जी भी कितनी होगी ऑब्जेक्ट की, ज़ीरो होगी। तो कुल मिलाकर के बी पर काइनेटिक एनर्जी भी ज़ीरो और पोटेंशियल एनर्जी भी ज़ीरो, इसीलिए टोटल एनर्जी भी ऑब्जेक्ट की पॉइंट बी पर कितनी हो जाएगी, ज़ीरो। लेकिन एनर्जी कंजर्वेशन क्या कहता है कि जितनी एनर्जी ऑब्जेक्ट के पास एक पॉइंट पर थी उतनी ही दूसरे पॉइंट पर भी होनी चाहिए। तो अगर हम एनर्जी कंजर्वेशन लगाएँ तो ये दोनों एनर्जी हम बराबर पुट कर देंगे, और जब आप यहाँ से ये मैथमेटिक्स सॉल्व करेंगे तो हम बेसिकली यहाँ पर पहुँच जाएँगे कि स्मॉल वी ई का square is equal to two capital G capital M divide by R. अब इसके अगले स्टेप में आप ये देखिए, मैंने क्या किया, कैपिटल आर से मल्टीप्लाई कर दिया और कैपिटल आर से ही डिवाइड कर दिया। ऐसा इसलिए किया क्योंकि ये जो ब्रैकेट के अंदर आपको टर्म नजर आ रही है, ये चीज स्मॉल जी यानी कि एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी का फॉर्मूला बन गई है। इसीलिए अगले स्टेप में हमने क्या किया, इस स्मॉल वी ई को इक्वल रख दिया किसके, ये जो आपकी ब्रैकेट के अंदर चीज़ है तो स्मॉल जी के बराबर हो गई, तो टू जी आर इसका एक्सप्रेशन हो गया, और क्योंकि यहाँ स्क्वायर था तो इस साइड आ जाएगा under root, so V E is equal to root two G R, और यही आपके ऑब्जेक्ट की escape velocity का क्या आ गया, फॉर्मूला आ गया। अब आप देखिए, अगर हम अर्थ की बात करें तो g की वैल्यू में अगर स्मॉल g की वैल्यू अगर 9.8 रखें और कैपिटल R का मतलब है 6400 किलोमीटर, आप इसको मीटर में कन्वर्ट करके जब इस फॉर्मूले के अंदर रखेंगे तो मैं आपको बता दूं जो escape velocity की वैल्यू आएगी, मैं आपको किलोमीटर पर सेकंड में बता रहा हूं, वो आएगी 11.2 किलोमीटर पर सेकंड। यानी कि अगर आप किसी ऑब्जेक्ट को इतनी तेजी से फेंक सकें ऊपर की तरफ कि वो ऑब्जेक्ट एक सेकंड में 11.2 किलोमीटर का डिस्टेंस ट्रेवल कर जाए। जरा सोचिए, एक सेकंड में 11.2 किलोमीटर का डिस्टेंस वो ऑब्जेक्ट ट्रेवल कर जाए, तो आपने उसको कितनी velocity दी है? 11.2 किलोमीटर पर सेकंड। तो इस velocity से अगर आपने अर्थ के सरफेस से उस ऑब्जेक्ट को फेंका है तो वो ऑब्जेक्ट अर्थ के ग्रेविटेशनल पुल को क्रॉस करता हुआ अर्थ के ग्रेविटेशनल फील्ड से बाहर निकल जाएगा और वो ऑब्जेक्ट कभी भी वापस अर्थ पर नहीं आएगा। इसीलिए ये जो एक्सप्रेशन आपके सामने है V E is equal to whole under root of two into small g into capital R, ये है escape velocity का फॉर्मूला। और अर्थ के लिए जो escape velocity है वो होती है 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड।